Hello students, hope you all are fine. Students, जो पीटीयू का सिक्स नवंबर को नोटिस आया है उसमें लिखा है कि जो स्टूडेंट्स INTERMEDIATE सेमेस्टर के थे उनका रीपीयर एग्ज़ाम जो होगा अभी INTERMEDIATE का वो फर्स्ट दिसंबर से होगा। मतलब जो स्टूडेंट्स INTERMEDIATE सेमेस्टर मतलब one first second third fourth semester जो स्टूडेंट्स थे उनका अ, अभी एग्ज़ाम हुए थे कुछ के और कुछ के नहीं भी हुए थे एग्ज़ाम सप्ली के, है ना। तो कुछ के जिनको पास कर भी दिया गया था, कुछ को प्रीवियस के अकॉर्डिंगली उनके रिजल्ट के इंटरनल के अकॉर्डिंगली उनको पास भी नहीं हुए थे वो, ठीक है। तो उनके लिए ये बहुत बेस्ट चांस मिला है, नोटिस है ये कि वो अपना एग्ज़ाम फिल कर सकते हैं विदाउट फीस। हाँ, विदाउट फीस, कुछ फीस नहीं पे करनी, जस्ट आपको क्लिक करना है, एक ऑप्शन पे क्लिक सिलेक्ट करना है और बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। अगर आपका आप सेकंड ऑप्शन आप सेकंड पॉइंट में समझा देती हूँ कि स्टूडेंट जो सेटिस्फाइड नहीं है अपने रिजल्ट के, मतलब लॉकडाउन के टाइम पे आपको इन्फॉर्म किया गया था कि जो भी आपको इम्प्रूव कर इम्प्रूवमेंट करने का टाइम आपको मतलब दिया जाएगा, तो उसके लिए आपके लिए बहुत बेस्ट ऑप्शन है कि ये मतलब डिसीज़न लिया है INTERMEDIATE रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए कि उनका जो स्टूडेंट्स जो हैं उनको एक ऑप्शन दिया जाए उनकी ग्रेड मार्क्स को इम्प्रूव करने का, अगर वो उन, मतलब उनकी खुद की विश है तो, मतलब जैसे बच्चे के मार्क्स कम आए बट वो इतना मतलब इंटरनली उसके नहीं इंटरनल अच्छी गई बट वो इतना बच्चा अच्छा रिस्पॉन्स देता है, तो उसके लिए बहुत बेस्ट ऑप्शन मिला है कि वो अपना इम्प्रूवमेंट शो कर सकता है अपनी दोबारा एग्ज़ाम दे के बिना फीस पे किए, ठीक है। और स्टूडेंट सेकंड बात, अगर आपकी किस बच्चे की सप्ली भी है, अगर पास आउट नहीं हुए तब भी वो मतलब अपना फिल कर सकते हैं, ठीक है। और examination without fees for INTERMEDIATE regular students, मतलब जो सेटिस्फाइड नहीं हुए अपने रिजल्ट के अकॉर्डिंग ड्यूरिंग लॉकडाउन जो रिजल्ट रहा है, अगर उनके मार्क्स कम हैं जब बच्चे पास नहीं हुए तो उनके लिए विदाउट फीस है, वो अपने बिना फीस पे, पे किए अपना फिल कर सकते हैं ये फॉर्मेट, जो कि सिक्स नवंबर से लेके फिफ्टीन नवंबर तक अवेलेबल है। तो ऐसे आपकी लॉगिन करोगे आईडी पे, ऐसे आपका शो होगा examination form for improvement of marks. तो आप सिर्फ INTERMEDIATE के लिए ही है ये, तो आप वहाँ पे क्लिक करोगे और अपना कर सकते हो, फिल कर सकते हो, ठीक है। और स्टूडेंट्स थर्ड पॉइंट ये है कि इन डेट शीट जो है और डिटेल इंफॉर्मेशन है वो इशू की, की जाएगी इसकी सेपरेटली। और कोई भी इंक्वायरी हो तो आप सी ओ ई आई के जी पी टी यू यहाँ पे एट अ रेट जो जी मेल डॉट कॉम है, यहाँ पे आप मेल कर सकते हो पी टी यू को, कोई भी आपकी प्रॉब्लम है तो। तो अगर आपका मार्क्स इंक्रीज़ करने हैं तो उसके लिए आप आ, ये फॉर्म फिल कर सकते हो बिना फीस के। तो ये स्टूडेंट्स ये सिक्स नवंबर को नोटिस था। और thank you and all the best to all students and students share like करना मत भूलना। Thank you.